Hello everyone, welcome back. आप सभी का स्वागत है हमारे इस यूट्यूब ऑनलाइन प्लेटफॉर्म पर wifi academy point चैनल पर। आप सभी को मालूम है TGT science का यूपी का नोटिफिकेशन आ चुका है, जिसका एप्लीकेशन फॉर्म 9 जून से भरा जाएगा और जिसका लास्ट डेट जो बताया जा रहा है वह आपका है 9 जुलाई, 9 जुलाई 2022। यहाँ पर आपको, यहाँ पर आज की इस वीडियो लेक्चर्स में आपको ये बताया जाएगा कि TGT science के लिए क्या क्वालिफिकेशन होना चाहिए और TGT science का क्या paper pattern होता है। उसके साथ साथ जो 2022 की ये जो नोटिफिकेशन आया है इसमें TGT science बॉय और गर्ल्स में कितनी सीटें हैं और किस कैटेगरी में कितनी सीटें हैं, इन सभी बातों पर डिस्कशन करेंगे। आप हमारे वीडियो के लास्ट तक बने रहिए। तो हम आज शुरुआत करते हैं आपकी इस वीडियो लेक्चर से। सबसे पहली बात हम आपके साथ शेयर करेंगे वह बात क्या है, तो सबसे पहली बात हम आपके साथ शेयर करेंगे कि TGT science के लिए जो क्वालिफिकेशन होगा वो क्या होगा। तो सबसे पहले हम बात करें क्वालिफिकेशन की। क्वालिफिकेशन, तो क्वालिफिकेशन के लिए मैं सबसे पहले बात करूंगा TGT science के लिए क्वालिफिकेशन क्या होना चाहिए। आपका बीएससी ऑनर्स होना चाहिए, आपका बीएससी क्या होना चाहिए, ऑनर्स होना चाहिए, आप बीएससी होने चाहिए। उसके साथ साथ आपको बीएससी में जो बीएससी होगा उसमें आपको क्या करना है, फिजिक्स और केमिस्ट्री के साथ BSc, physics and chemistry, physics and chemistry, मतलब बीएससी ऑनर्स आपको फिजिक्स एंड केमिस्ट्री के साथ करना है। अब रहा प्रश्न ये रहा कि कुछ स्टूडेंट के दिमाग में डाउट चलता है, सर हम BSc first year second year में फिजिक्स लिए थे, थर्ड ईयर में हमने फिजिक्स क्या किया, ड्रॉप किया। कुछ स्टूडेंट ये कहते हैं थर्ड ईयर हमने केमिस्ट्री को ड्रॉप किया। चलो हम उस पर भी आपके साथ थोड़ा शेयर करते हैं। देखिए आपने क्या किया, अगर बीएससी में आपने एक काम किया, बीएससी आपका जो फर्स्ट ईयर था और सेकेंड ईयर था, इसमें तो आप समझते हैं पीसीएम आपका होगा, पीसीएम आपका होगा, क्या होगा, PCM, physics chemistry math, physics chemistry math. अब रहा प्रश्न जो होता है थर्ड ईयर के लिए मैं बात करता हूं। अब थर्ड ईयर में कुछ स्टूडेंट ये कहते हैं कि सर हमने क्या किया, केवल फिजिक्स और मैथ लिया। और कुछ स्टूडेंट कहते हैं हमने क्या लिया, केमिस्ट्री और मैथ लिया।
और तो कुछ स्टूडेंट ये भी कहते हैं हमने पीसी लिया, फिजिक्स और केमिस्ट्री लिया। तो मैं आप सभी स्टूडेंट के साथ ये डाउट सभी का क्लियर करना चाहता हूं कि आप थर्ड ईयर में, मतलब आपको पीसीएम से बीएससी ऑनर करना है, आप फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर में फिजिक्स केमिस्ट्री पढ़ने होने चाहिए। थर्ड ईयर में जरूरी नहीं है कि आप कॉम्बिनेशन आपका हो, थर्ड ईयर में आपको जरूरी नहीं है। तो बताओ physics math chemistry math physics chemistry अगर थर्ड ईयर में आप हैं तब भी आप एलिजिबल हैं, आप एलिजिबल हैं TGT science के लिए। TGT science के लिए according to UP board guidelines. तो जो यूपी का जो गाइडलाइंस है टीजीटी के लिए, वह आपका, आप फिजिक्स मैथ हो, लेकिन ये क्लियर करें कि फर्स्ट ईयर सेकेंड ईयर में आपके पास फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ होनी चाहिए, फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ होनी चाहिए। हाँ, वो स्टूडेंट, वो स्टूडेंट TGT science में एप्लीकेबल नहीं होंगे। बहुत सारे ऐसे स्टूडेंट होते हैं जो बीएससी तो करते हैं, मैथमेटिक्स से बीएससी करते हैं, लेकिन वो करते क्या हैं, मैथ और फिजिक्स क्या ले लेते हैं, मैथ उनका होता है और फिजिक्स होता है, लेकिन जो थर्ड ऑप्शनल पेपर ले लेते हैं तो ऑप्शनल पेपर में वो लोग करते क्या हैं, कुछ लोग जियोग्राफी ले लेते हैं, क्या लेते हैं, जियोग्राफी ले लेते हैं। कुछ स्टूडेंट क्या लेते हैं बताओ, जियोग्राफी ले लेते हैं, जियोग्राफी ले लेते हैं, या तो कुछ स्टूडेंट आप देखेंगे साइकोलॉजी ले लेते हैं, क्या ले लेते हैं बताओ, साइकोलॉजी ले लेते हैं, साइकोलॉजी भी ले लेते हैं। तो ऐसे स्टूडेंट जो जिन भी स्टूडेंट ने बीएससी में केमिस्ट्री को नहीं पढ़ा है, मैथमेटिक्स के स्टूडेंट हो लेकिन केमिस्ट्री की स्टडी नहीं किया है, तो वह स्टूडेंट TGT science में अप्लीकेबल नहीं होंगे, वह TGT science में अप्लीकेबल नहीं होंगे। तो ये जरूर ध्यान दें कि आप केवल मैथ से बीएससी करके दिमाग में लेकर चल रहे होंगे कि हम दोनों में अप्लाई कर सकते हैं, मैथ में और साइंस में, तो आप साइंस में एप्लीकेबल नहीं होंगे। साइंस में वही एप्लीकेबल होंगे जो पीसीएम से बीएससी किए हुए हैं। अब थर्ड ईयर में आप क्या कर रहे हैं कि अगर आप केमिस्ट्री छोड़ रहे हैं या फिजिक्स छोड़ रहे हैं तब भी आपको कोई दिक्कत नहीं है, आप TGT science के लिए एप्लीकेबल हैं। मैं उम्मीद करता हूं ये डाउट आपका क्लियर हो गया होगा। अब साइंस के एप्लीकेबल वही स्टूडेंट होंगे जो बीएससी ऑनर पीसीएम से किए होंगे, उसके साथ साथ वो बीएड भी किए होंगे। बीएड और पीसीएम साथ बीएससी करने वाले स्टूडेंट ही TGT science में एप्लीकेबल माने जाएंगे और विदाउट बीएड वाले इसके लिए एप्लीकेबल नहीं है। शेयर करते हैं, ये तो रहा क्वालिफिकेशन। अब हम आपसे नेक्स्ट बात को शेयर करेंगे, नेक्स्ट प्रश्न ये शेयर करेंगे, पेपर का पैटर्न, paper pattern आपका शेयर करेंगे।
चलिए paper pattern आपसे शेयर करते हैं। paper pattern में आप देखेंगे तो आपको ओवरऑल 125, 125 क्वेश्चन मिलेंगे। कितने क्वेश्चन होंगे? 125 क्वेश्चन। अब 125 जो क्वेश्चंस होंगे, इस क्वेश्चन का जो मार्क होगा 4 मार्क होगा। सभी कितने मार्क होंगे बताओ? इस क्वेश्चन जो होंगे 4 मार्क के होंगे। तो अगर बताओ प्रत्येक क्वेश्चन कितने मार्क होगा? 4 मार्क का होगा। कितने मार्क होगा? 4 मार्क होगा। ये तो रहा कि 125 की ओवरऑल जो हमारा पेपर्स होगा और जिसमें हर क्वेश्चन कितने मार्क होंगे? 4 मार्क होंगे। ये ऑप्शनल होगा। ये क्या होगा? ऑप्शनल होगा, जिसको हम बोलते हैं मल्टीपल चॉइस होगा ये। और इसमें आपको ध्यान से देखना है कि ये जो पेपर होता है इसमें निगेटिव मार्किंग नहीं होती। क्या नहीं होती? निगेटिव मार्किंग नहीं होती। तो ये सबसे बहुत अच्छी उपलब्धि है कि इसमें निगेटिव मार्किंग नहीं होगा। आप 125 सभी क्वेश्चन को अटेम्प्ट कर सकते हैं, any no problem, any no problem. अब दूसरा प्रश्न हम आपके साथ शेयर करते हैं कि जो 125 क्वेश्चंस होते हैं उन क्वेश्चनों में फिजिक्स और केमिस्ट्री से कितने कितने क्वेश्चंस होते हैं उसकी भी बात हम करते हैं। तो आप देखेंगे कि यहां पर जो प्रश्न होता है, जो फिजिक्स होता है, क्या होता है? फिजिक्स। और यहां पे क्या होगी बताओ? केमिस्ट्री। जब फिजिक्स और केमिस्ट्री की हम बात करेंगे तो देखो दो प्रकार के प्रश्न बनता है। जहां पर 65 जो क्वेश्चंस होते हैं वो फिजिक्स से होते हैं और जो 60 क्वेश्चन होते हैं किससे होते हैं? तो केमिस्ट्री से होते हैं। रहा प्रश्न ये होगा, जो स्टूडेंट न्यूक्लियर केमिस्ट्री को, जो न्यूक्लियर फिजिक्स भी कही जाती है, तो न्यूक्लियर फिजिक्स और न्यूक्लियर केमिस्ट्री अगर कॉमन कर दी जाए तो बस वही बात बन जाती है कि फिजिक्स हो जाती है 60, केमिस्ट्री हो जाती है 65। ये प्रश्न कौन कर रहा है? अगर हम लोग न्यूक्लियर केमिस्ट्री को न्यूक्लियर केमिस्ट्री में अगर स्टडी कर रहे हैं, कंसीडर कर प्रश्न है। प्रश्न ये है कि जो आपकी सीट है वह बाल बालक वर्ग में, ठीक है, 499, टोटल कितने? 499। अब 499 में आप देखेंगे अबाउट जनरल में, जनरल कैटेगरी में 285 है, 285 है, और अबाउट है 135 ओबीसी में, अबाउट ये किसमें है? जनरल में, ठीक है। और एसटी में इसके बाद कुछ जो बच रहा है इसके बाद आप जोड़ लेंगे जो होगा एसटी में होगा। अब मैं आपके साथ और बताना चाहता हूं, गर्ल्स में देखेंगे, गर्ल्स में 41 है, कितना है? 41 है। अब इस 41 में आप देखेंगे अबाउट 25 जनरल है कितना? 25 जनरल है और 12 आपका क्या है बताओ, ओबीसी है। अब काउंट कर लो कितने बच रहे हैं, जितने बच रहे हैं वो क्या हो जाएंगे, एससी हो जाएंगे। क्या हो जाएंगे, एससी कैटेगरी हो जाएंगे। ये रहा TGT science का क्वालिफिकेशन क्या होना चाहिए, TGT science में पेपर का पैटर्न क्या होता है और TGT science में हर क्वेश्चंस क्या होते हैं, कितने मार्क होते हैं। लेकिन सबसे बड़ा प्रश्न ये होता है कि ये जो पेपर्स होगा, ये पेपर्स आपका टू आवर्स का होगा। कितने आवर्स होगा? टू आवर्स का होगा। मतलब टू आवर्स में आपको कितने क्वेश्चन अटेम्प्ट करने हैं, 125 अटेम्प्ट करने हैं, विदाउट निगेटिव मार्किंग करने हैं। और हर क्वेश्चन कितने मार्क होगा, फोर मार्क होगा। और रही सबसे बड़ी बात, ये जो एग्जाम है विदाउट इंटरव्यू का है, इसमें इंटरव्यू नहीं है। आप रिटर्न से मेरिट लिस्ट में आएंगे, आपका क्वालिफिकेशन हो जाएगा, आपको इंटरव्यू देना नहीं है। ये सबसे बड़ा बेनिफिशियल बेनिफिट आपके लिए है कि आप रिटर्न की तैयारी करें, रिटर्न के एग्जाम अच्छे से दीजिए, आपका रिटर्न अच्छा जाएगा और आप मेरिट लिस्ट में आएंगे तो आपका सिलेक्शन पक्का है।